कि अब आप सभी कि आप डिश्टेक चैनल में स्वागत करता हूं और यह आज मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जो मोस्ट इंपर्टन क्यूस्टेंस होते हैं जनरल नॉलेज्ज के सामान हिंदी में वो किस तरह से आते हैं और क्यूं आते हैं और उन्में प्रतवी सब्सक्राइब्स इसको पृतिवी से लेके चंद्रमा तक की जो दूरी होती है वो 3,84,403 km होती है और हम किलो मीटर में देगें तो 3,84,403 km होती है ठीक और जो पृतिवी की दूरी है ठीक ना पृतिवी की दूरी और चंद्रमा की दूरी उसके परिद की 30 गुना है चंद्रमा जो है पृतिव सिंगर यां 2 राता है गादी गादी फिल्म में गादी की भूंक्या किसने निभाई है तो ग्ाधी फिल्म एक बनी है बॉल्यूड में जो कि गादी जो कि गानी जी की तरह दिखते थे, वो है Ben Kingsley, कौन? Ben Kingsley, तो वहां के जो संगीतकार है, सिंगर है, उस फिल्म के सिंगर जो है, वो है रविशंकर और जोर्ज फेंटल, ठीक? कौन? रविशंकर, संगीतकार और जोर्ज फेंटल, ठीक? और जो इसके डारेक्टर थे, वो है Richard A Attenborough, ठीक? और जो निर्देशक थे, ठीक? वो है Richard Attenborough, बदलब चाहे उसे डारेक्टर का यह निर्माता चाहे निर्देशक, वो दोनों कौन है? Richard Attenborough, ठीक? और लेखा किस फिल्म के? जो गाधी फिल्म बनी है, उसके लेखा कौन है? Ben Kingsley, कौन? Bev Kingsley, जो की इसमें गाधी ज सब्सक्राइब है ठीक, अब हम देखते हैं, लेक्ष्ट क्यूस्ट क्यूस्टन. इसमें से सबसे में पॉइंट क्या है? शिक्षक दिवस कं मनाई जाता है? तो सिक्षक दिवस पांस सितमबर को मना राजाता है, और किसके भारत के पूर्व राष्ट्पती, डांक्टर शर पल्ली राधा-कृष्णन की जैन्ति पांच सितंबर की होती है और उसी दिन पर ये सिख्षक दिवस मनाया जाता है क्यूंकि उनके जनधिवस के मौके पर पूरा थेश पांच सितंबर कोई सिख्षक соп करूं मनाता है तो इस अब नेक्स्ट qüस्टि में गिराया गय था और किसके दौरा राजम के दौरा जापान में परमाणम किराया गया था थे आफ्ची बेच थे नव नória अम अगस्ट के बीच में मौनए 35 में गिराया गया था थीन दन की बीच में क्या स्थान में जापन तो देश है जिसे भारत देश है तिक उसमें यहाँ कई राज्य है तो इस्थान जो है हई रोशिमा और नागासाकी है अईसे इस थाने जहां पर गिराया गया था यह राई टेक और हिरोशिमा जो है हिरोशिमा में लगवग 20,000 से ज्यादा सैनिक मारे गए थे टेक और जिसमें से कह सकते हैं कि 70,000 के आसपास आम नागरिक भी मारे गए थे यह तो 20,000 सैनिक मारे गए थे अब 70,000 के आसपास नागरिक मारे गए थे बहुत हैं किसमें कुल मिला के 30,000 के आसपास बेक मारे गए घृ ошиб अर फिरgewal देखते हैं भागडा नागल बांध किस नदी पर है यह आता है important question कि भागडा नागल बांध किस नदी पर है तो यह सतलज नदी जिज़ें सतलज नदी भी कहते हैं ठीक और इसका नाम जो है भागडा बांध भी कहते हैं भागडा नागल बांध को भागडा बांध भी कह सकते हैं ठीक य यह आसपास में गया जिसकी लेंद क्या है, लंबाई क्या है, 725 लेंग फीटर में यह तक क्या पांच कैसे आते हैं हमारे सामान हिंदी में कि यह competition में हमारे लिए किस तरह से लापदायक हो सकते हैं और इन से related हमने आज questions जाना तो दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो यदि आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे करें और यह वीडियो सेर करिए ताकि आपके साथ साथ आपके दोस्त भी किसी कंप्रीजिएंट की यदि तैयारी कर रहे हैं तो उनको उनके लिए सहायक हो तो थैंच्छी आप